om shanti. आज है 27 सितंबर। तो आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा की मीठी मीठी मुरली के मुख्य आठ पॉइंट्स। पहला पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे ज्ञानी तो आत्मा बन गए हो। क्या बन गए हम? ज्ञानी तो आत्मा। तो बाबा कहते ज्ञानी तो आत्मा कौन? जिसको अपने बारे में सब कुछ समझ में आ गया है। बाबा कहते देखो तुम्हें पहले ये पता नहीं था कि हमारे स्वभाव संस्कार खराब हैं, हमारे अंदर पांच विकार भी हैं, लेकिन अब तुम बच्चों को सब समझ में आ गया है कि आत्मा के अंदर पांच विकार भरे हुए हैं। और बाबा कहते मैं देखता भी हूँ कि पांच विकारों के वशीभूत होके बच्चों के अंदर, मेजोरिटी के अंदर व्यर्थ संकल्प चलते हैं। और ज्ञानी तो आत्मा में कभी-कभी अपने गुणों का भी थोड़ा भान आ जाता है, विशेषता का अभिमान आ जाता है, है ना। ऐसी प्रकार अपनी कमजोरी और कमजोर संस्कारों को भी जानते हैं। लेकिन बाबा कहते सच्चा प्यार वो माना जाएगा जो अपनी कमजोरियों को, खामियों को और जो खराब संस्कार बन गए हैं उनको बाबा के प्यार के आगे कुर्बान कर दें। यही है सच्चे प्यार का सबूत। ठीक है, तो बाप के प्यार में अपनी मूल कमजोरियों को क्या करना है, न्यौछावर करना है। उसमें चाहे व्यर्थ संकल्प आ गए, चाहे नेगेटिव संकल्प आ गए, चाहे पुराने स्वभाव संस्कार। दूसरा पॉइंट है, स्वमान की सीट पर स्वयं को रखना है। स्वमान, जैसे बाबा रोज रोज हमें स्वमान देते हैं कि तू ज्ञानी तू आत्मा है, तुम श्रेष्ठ योगी हो, तुम कर्म योगी हो, मास्टर सर्वशक्तिमान हो, त्रिकालदर्शी हो, विश्व कल्याणकारी हो। तो ऐसे कोई भी सम्मान लेकर उसकी सीट पर स्वयं को सेट रखना है। तो अगर हम सम्मान की सीट पर सेट रहेंगे तो सभी हमको सम्मान देंगे, मांगना नहीं पड़ेगा, सब सम्मान देंगे और माननीय आत्मा बन जाएंगे। ठीक है, मांगना नहीं किसी से सम्मान। तीसरा पॉइंट है, बाबा कहते देखो ये ड्रामा बड़ा वंडरफुल है। सेकंड सेकंड पार्ट चलता जाता है, एक सेकंड ना मिले दूसरे सेकंड से, हर मास हर घंटा हर दिन पास होता जाता है, हूबहू पांच हजार वर्ष माफिक।
तो सोचो कितनी बड़ी बात बाबा कह रहे हैं कि हर सेकंड हूबहू पांच हजार वर्ष बाद जैसे हुआ था, पहले हुआ था, ऐसी फिर से बाद में होने वाला है। तो यदि ऐसा ही है तो फिर हम चिंता कितनी कर लेते हैं। तो बाबा कहते जो कम बुद्धि वाले हैं ना, वो फिर चिंतित रहते हैं, लेकिन जो ड्रामा को समझ जाते हैं वो सदा निश्चिंत रहते हैं कि ड्रामा कल्याणकारी, नथिंग न्यू, जो होना है वो होकर ही रहेगा। और चौथा पॉइंट है, बाबा कहते, कई बच्चे कहते हैं बाबा हमारे ऊपर कुछ कृपा करो, हमको माया से बचाओ। लेकिन बाबा कहते मैं तुमको रोज रोज समझाता हूँ ना, माया से खबरदार रहो। तो ये लिखेंगे कि माया बहुत तूफान लाती है, बचाओ, ऐसे नहीं चलेगा। तुम देह अभिमान में मत आओ। जितना जितना तुम देह मान में आएंगे उतना तुमको माया तंग करेगी। तो बाबा कहते अभी तो मैंने तुमको सारा ज्ञान दे दिया है, तुम अकलमंद बन गए हो। अभी तुम जानते हो कि बाबा गरीब निवाज बाबा हम बच्चों के लिए आए हैं, पावन बनाने के लिए आए हैं। तो माया तो युद्ध करेगी ही, लड़ाई तो उससे होगी ही, लेकिन तुमको अचल अडोल रहना है और माया जीत बनना है। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते तुम बच्चे जानते हो ना कि तुम आत्मा अभी शुद्ध पवित्र बन रही हो, तो पवित्र बन करके तुम परम धाम बैठ जाओगी और फिर वहां से आके नया शरीर लोगी। सतयुग में जैसे पार्ट प्ले करना होगा। तो कोई समझे मोक्ष मिल जाए, हम ऊपर रह जाएं, ये बाबा कहते गपोड़े है। जैसे कई कह देते ना कि पानी का बुदबुदा है आत्मा, तो पानी में लीन हो जाएगी, सागर बाबा है, आत्मा बुदबुदा है, उसमें लीन हो जाएंगी। बाबा कहते ऐसा नहीं है। बाबा तुम बच्चों को पावन बनाते हैं, फिर तुम आत्मा परम धाम बैठती हो, फिर जैसे जिसका पार्ट होता है वैसे रोल प्ले करने के लिए आती है। ठीक है, तो करना क्या है तुम बच्चों को, जो बाबा समझाते हैं वो ज्ञान बुद्धि में धारण करना है और खूब मेहनत करनी है, क्योंकि वापस जाना है ना घर। तो बाबा कहते ये मत समझो कि ब्रह्मा बाबा के तन में तो शिव बाबा आते हैं तो इनको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है। बाबा कहते नहीं, जितना डिफिकल्ट तुमको लगता है मेहनत करना, इतना ही इनको भी लगता है, माना इनको मेहनत करनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि मैं इनको कोई आशीर्वाद दे दूंगा तो इनको मेहनत कम होगी। बाबा कहते नहीं, हमने इनका तन लोन लिया है, उनका हिसाब किताब दे देंगे, माना उनको सत्य की बादशाही तो देंगे, लेकिन मेहनत इनको भी करनी पड़ती है। माना हमने ये नहीं सोचना है बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलेगा, पहले पुरुषार्थ फिर प्रारब्ध।
ठीक है, और छठा पॉइंट है, बाबा कहते देखो अभी पिछाड़ी में आवाज आएगा, अहो प्रभु, अहो शिव बाबा, आपकी लीला अपरंपार। क्यों? क्योंकि तभी आत्माओं को समझ आएगी कि सचमुच ये सच ही कहते थे कि भगवान सृष्टि पर आ चुके हैं, वही बाप सुप्रीम बाप है, सुप्रीम टीचर है, सुप्रीम सतगुरु है, और वो सभी आत्माओं को मनुष्य से देवता बनने की श्रीमत देते हैं। तो बाबा कहते श्रीमत क्या दी बाबा ने? श्रीमत ये दी कि बच्चे बुरे से बुरा काम है काम विकार में जाना, जिसके कारण तुम आत्मा पतित बन गई और तुम्हारी सारी ताकत ही निकल गई। ठीक है, तो बाबा कहते कई बच्चे तो चलते चलते माया से बहुत हैरान हो जाते हैं, बिल्कुल बेसमझ बन जाते हैं, क्योंकि माया विघ्न डालती है। तो बाबा कहते विघ्नों के वश नहीं होना है और विनाश से पहले स्वयं को संपन्न बनाना है। ठीक है, और सातवां पॉइंट है, बाबा कहते मीठे बच्चे मैं यही डायरेक्शन देता हूँ कि मैं पतित पावन सर्वशक्तिमान मास्टर ऑलमाइटी अथॉरिटी हूँ, तुम मुझे याद करेंगे तो तुम्हारे सारे पाप भस्म हो जाएंगे। और मैं तुम बच्चों से प्रतिज्ञा भी करता हूँ कि तुम्हारे सारे पापों को मैं नष्ट कर दूंगा, पापों से तुम्हें मुक्त कर दूंगा। ठीक है, तो बाबा कहते इसलिए तुम बच्चों को तो अंदर बहुत खुशी होनी चाहिए, बहुत खुशी में फूले ना समाना चाहिए कि बाबा हमको बिगर कौड़ी खर्चा क्या से क्या बना रहे हैं। बाबा कहते देखो तुम्हारी मम्मा भी थी तो विश्व की महारानी बनी है ना, कुमारी थी तो कुमारी के पास तो क्या होता है, कुछ भी नहीं होता, लेकिन मम्मा ने कितना ज्ञान का दान किया, ज्ञान धन दान किया, गुणों का धन दान किया, तो इतने ऊंच बन गए कि लक्ष्मी जी सभी को देने वाले दाता विधाता की बच्ची एकदम लक्ष्मी जी बन के दाता बन गए। ठीक है, आठवां पॉइंट है, बाबा कहते कि आबू भूमि सारे विश्व की सदगति करने का स्थान है, तो ये सर्वोत्तम तीर्थ है। सारी दुनिया की आत्मा यहाँ आएंगी, यहाँ से सबको सदगति मिलेगी, क्योंकि सर्व का जो सदगति दाता है बाप और आदम माना ब्रह्मा बाबा, वो यहाँ बैठ करके बच्चों को सदगति दे रहे हैं।
इसलिए बाबा कहते तुम्हें आबू की महिमा सबको सुनानी है कि किस तरह बाबा आबू में आकर के सारे संसार को मुक्ति और जीवन मुक्ति देते हैं। और योग में बैठने के लिए खास बाबा ने आज अंडरलाइन कराया, जब योग में बैठते हैं तो एक दो के साथ बॉडी टच नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब बॉडी टच होती है उससे क्या होता है कि कई बार किसी आत्मा का योग बहुत अच्छा लगा होता है, अच्छे संकल्प होते हैं, अच्छा पुरुषार्थ होता है, अच्छी त्यागी तपस्वी होती है, और थोड़ा एक हल्की आत्मा का साथ में ऐसे टच हो जाए तो उसकी स्थिति में अंतर आता है, है ना। तो बाबा कहते वैरायटी बच्चे हैं ना, कोई तो बहुत त्यागी तपस्वी समर्पण भावना से।